Good evening friends, welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? आज मैं आप सबके साथ एक बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव हेयर रेमेडी शेयर कर रही हूँ। अगर आपके बालों में ganjepan आ गया है तो धीरे धीरे ख़त्म होएगा, पतले बाल है तो बिल्कुल मोटे हो जाएंगे, बालों का टूटना झड़ना बंद हो जाएगा। तो चलिए जल्दी से देख लेते हैं कैसे बनाएंगे। सबसे पहले लेंगे एक कोई भी बाउल, ठीक है, और उसमें हम डालेंगे यहाँ पर लगभग दो से तीन चम्मच methidaana, जिसे हम fenugreek seeds भी कहते हैं। लगभग तीन बड़े चम्मच डालना है यहाँ पर methidaana। methidaana न ही सिर्फ बालों को थिक बनाता है बल्कि बालों में एक नेचुरल शाइन देता है, डीपली कंडीशनिंग करता है और बहुत ही आसानी से हर जगह पर मिल जाता है। मैंने इसमें methidaana डाल दिया है। अब लेना है आपको प्लांट वाली aloevera gel. यहाँ पर प्लीज़ आप प्लांट वाली aloevera gel ही लेंगे। उसका येलो पार्ट बहुत ही अच्छी तरह से वॉश करना है। aloevera gel को पानी में रखना है, उसके बाद उसे वॉश करके फिर यूज़ करना है, जैसे इसका आपको पूरा बेनिफिट मिले। लगभग तीन एलोवेरा की लीफ मैंने ली थी और उसे अच्छी तरह से बिल्कुल ग्राइंड करके अब methidaana में हम डाल देंगे। methidaana उसमें पूरी तरह से डूबना चाहिए, हमें इतनी aloevera gel चाहिए। मतलब जितना आपने methidaana डाला है उसके हिसाब से आप aloevera gel भी डालेंगे। अब दोनों चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करेंगे और इसे आपको ढककर लगभग दो दिनों तक छोड़ देना है, ठीक है, इसी तरह ही छोड़ देंगे। अब लगभग दो दिनों के बाद आप देखेंगे तो ये कुछ इस तरह का दिखेगा। aloevera gel पूरी अब्जॉर्ब कर ली है methidaana ने। ये methidaana बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। आपने methidaana तो हमेशा बहुत बार लगाया होगा बालों पर, पर ये बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव हो गया है क्योंकि ये फर्मेंट हो गया है, वो भी aloevera gel में। aloevera gel भी अपने आप में बालों के लिए किसी वरदान से कम नहीं है। अब उसे मैंने साइड में रखा है। अब लेने हैं यहाँ पर दो छोटे प्याज लाल कलर के। लाल कलर के हो तो बेस्ट है, नहीं तो जो भी आपके पास हो अच्छी तरह से उन्हें वॉश करके सुखा लें, मतलब पोंछ लें। उसके बाद डालेंगे ग्राइंडर जार में। दो छोटे प्याज अगर बड़ा है तो एक ही लें। अब इसमें डालेंगे चार से पाँच चम्मच ऑयल, आपको जो भी ऑयल पसंद हो। मैंने यहाँ पर कोकोनट ऑयल का यूज़ किया है। अब इस onion को हम हल्का दरदरा ग्राइंड कर लेंगे। मैंने onion को बिल्कुल हल्का दरदरा ग्राइंड कर लिया है। यहाँ पर हम आगे का प्रोसेस शुरू करें उससे पहले मैं आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल बटन ज़रूर प्रेस करें, तो जो भी वीडियो डालूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा। अगर वीडियो यूज़फुल लगे तो अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें। अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर करें।
अब हम लेंगे यहाँ पर लोहे का बर्तन। देखिए, लोहे का बर्तन लेंगे तो बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, नहीं है तो किसी मोटे तले का आप बर्तन लें, पर जिनके पास लोहे का बर्तन है वो लोहे का बर्तन लें, क्योंकि लोहा बालों को मजबूत बनाने के लिए भी बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होता है। अब लगभग दो कप के जितना हम यहाँ पर डालेंगे ऑयल। मैंने यहाँ पर कोकोनट ऑयल का ही यूज़ किया है। आपको जो भी ऑयल पसंद हो, जैसे तिल का तेल हो या जो सरसों का तेल है, अगर आपको उनमें से कोई तेल पसंद हो तो आप वो ले सकते हैं। ऑयल को रखेंगे गैस पर बिल्कुल धीमी आंच पर और उसे पहले गर्म होने देंगे। गर्म हो जाए तो हमारा जो methidaana और aloeveragel था वो हम इसमें डालेंगे। अब जो हमने onion को ग्राइंड करके रखा था वो भी हम इसमें डालेंगे। हमने onion में ऑयल डाल के इसलिए उसे ग्राइंड किया था ताकि उसमें जो मॉइस्चर है वो बाहर ना आए, मतलब onion का पानी जूस बाहर नहीं आनी चाहिए, इसलिए डाला था, ठीक है। अब मैंने इसमें onion भी डाल दिया है। अब अगर आपको कोई भी बात समझ में ना आए तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें, मैं ज़रूर रिप्लाई करूँगी। और ये रेमेडी आप यूज़ करके मेरे साथ अपना एक्सपीरियंस ज़रूर शेयर करें प्लीज़। अब हम इसमें डालेंगे दो से तीन हिबिस्कस के फ्लावर्स। अगर हो तो डालें, ना हो तो दो से तीन, कुछ चार से पाँच आप हिबिस्कस की लीव्स डाल सकते हैं। अगर वो भी ना है तो आप इसे स्किप कर दें, ठीक है। सिर्फ methidaana, aloeveragel और onion डालें। मेरे पास था तो इसलिए मैंने डाल दिया, क्योंकि हम जानते ही हैं कि हिबिस्कस हमारे बालों के लिए बहुत ही गज़ब का काम करता है। अब बिल्कुल कम आंच पर इस ऑयल को हमें बनाना है। टाइम दें अच्छी तरह से। जब ऐसा लगे जो onion है अच्छी तरह से क्रिस्पी हो गया है तब गैस की फ्लेम को बंद करेंगे। उसके बाद हम इस पर डालेंगे लगभग चार चम्मच के जितना कैस्टर ऑयल। देखिए, अगर आपके बाल बहुत ही ज़्यादा झड़ते हैं तो आप कैस्टर ऑयल का यूज़ करें। अगर ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है तो आप नहीं भी करेंगे यूज़ तो ठीक है। मैं कैस्टर ऑयल यूज़ करती हूँ, इसलिए मैंने इसमें लगभग चार चम्मच ब्लैक कैस्टर ऑयल के ऐड किए हैं। कैस्टर ऑयल को हम बॉईल नहीं करेंगे क्योंकि वो ऑलरेडी बहुत ही ज़्यादा थिक होता है। तो हम हमने गैस बंद की है और कढ़ाई हमारी, ऑयल हमारा बहुत ही ज़्यादा गर्म है तो कैस्टर ऑयल अच्छी तरह से इनमें मिक्स हो जाएगा। अब इसे पहले आप अच्छी तरह से बिल्कुल ठंडा होने के लिए छोड़ दें। ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है। अब इसे हम अच्छी तरह से बिल्कुल छान लेंगे। किसी ग्लास बॉटल में आपको इसे रखना है जैसे ये ख़राब ना हो। इसे आप लगभग डेढ़ से दो महीना, बस मैं यही कहूँगी कि उससे ज़्यादा आप ना बनाएं कोई भी चीज़। वैसे तो एक महीना काफ़ी है, एक महीने में आप फिर से बना सकते हैं, बिल्कुल इजी है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। वीक में दो बार इस ऑयल से अच्छी तरह से अपने बालों पर मसाज करें। ओवरनाइट हो सके तो ज़रूर रखें, नहीं तो दो से तीन घंटे रखने के बाद बिल्कुल माइल्ड शैम्पू से अपने बालों को वॉश करें। आपके बालों का टूटना, झड़ना या फिर पतला होना सब प्रॉब्लम्स ख़त्म हो जाएंगे। Thanks for watching.